Hello everyone, welcome to study I Q. Study I Q Reserve Bank of India की तैयारी करवा रहा है ग्रेड बी एग्ज़ाम की 2024 के लिए, और ये लाइव बैच होगा, 17 जनवरी से स्टार्ट होगा। इसके एडमिशन्स ऑलरेडी हमने स्टार्ट कर दिए हैं। अभी आरबीआई का नोटिफिकेशन नहीं आया है ग्रेड बी का, लेकिन मुझे लगता है आपको ग्रेड बी के नोटिफिकेशन का इंतज़ार नहीं करना चाहिए, क्योंकि जैसा हमने इस साल देखा कि प्रीलिम्स और मेंस के बीच में सिर्फ 21 दिन का गैप था, तो बाद में आपको टाइम नहीं मिलेगा। एग्ज़ाम हर साल प्रीलिम्स मई में होता है, तो आप मान के चलिए अगर लेट भी होगा तो जून जुलाई से लेट नहीं होगा। तो अभी से उसकी तैयारी शुरू कर दीजिए। 17 तारीख से जो हमारा बैच स्टार्ट है उसमें हम पूरी तैयारी आपको कराएंगे, प्रीलिम्स, मेंस और इंटरव्यू तीनों की तैयारी हम आपको कराएंगे। इस बैच का जो प्राइस है वो दस हज़ार रुपये है, लेकिन अगर आप ये कोड यूज़ करते हैं जी जी सी ए, पूरा कोड जी जी सी ए, कोई बीच में गैप नहीं और पूरा कैपिटल में होगा, तो आपको तीन हज़ार रुपये का डिस्काउंट मिल जाएगा। आप उसे सेवन थाउजेंड में परचेज़ कर सकते हैं। आज इस वीडियो में एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ पर बात करूंगा, वो है government schemes. Reserve Bank of India में एक सबसे इंपॉर्टेंट अगर कोई सेक्शन है, मैं कहूँगा करंट अफेयर्स में, तो वो है government schemes. गवर्नमेंट स्कीम आपको किस तरह से पढ़ने होते हैं, गवर्नमेंट स्कीम में किन चीज़ों पे फोकस करना होता है, यही आपको बताने के लिए मैं आज एक ये वीडियो अपलोड कर रहा हूँ। इसमें मैं कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट जो फाइनेंस रिलेटेड स्कीम है वो मैं आपको पढ़ाऊँगा, राइट। जैसे प्रधानमंत्री जनधन योजना मैं आपको पढ़ाऊँगा, प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना आपको पढ़ाऊँगा, प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना या जो मुद्रा योजना है, राइट, प्रधानमंत्री मुद्रा योजना, और इवन स्टैंड अप इंडिया जो एक बहुत इंपॉर्टेंट स्कीम है, तो वो भी मैं आपको पढ़ाऊँगा। प्रधानमंत्री वाया वंदना योजना भी पढ़ाऊँगा। तो इस वाले वीडियो में ये जो स्कीम्स हैं जो हर बार रिपीट होती हैं एग्ज़ाम में, जो फाइनेंशियल सेक्टर की नींव है एक तरह से, कोई भी ऐसा एग्ज़ाम जिसमें finance, banking, economy related question आते हैं, ये स्कीम तो ज़रूर आती है। तो ये स्कीम आपको किस तरह से पढ़नी है, बेसिकली ये एक डेमो वीडियो है। इसमें आपको मैं ये बताऊंगा कि जो गवर्नमेंट स्कीम जब आप पढ़ते हैं तो किस तरह से आपको पढ़नी है, किन चीज़ों का आपको ख्याल रखना है। गवर्नमेंट स्कीम पढ़ते समय हमें थोड़ा सा डेप्थ में जाना होता है और एक एग्ज़ाम ओरिएंटेड तरीके से दोनों के बीच में एक हमें एक बैलेंस रखना होता है। हम इतना डीप में भी नहीं जा सकते कि इरेलीवेंट चीज़ें पढ़ते रहें, एट द सेम टाइम जो स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन होते हैं वो हम ठीक से कर पाएँ, उतनी नॉलेज हमें चाहिए। तो ये वीडियो आप जब देखेंगे तो आप समझ जाएंगे कि जो गवर्नमेंट स्कीम जब हम पढ़ते हैं RBI Grade B के लिए तो किस तरह से पढ़नी है, राइट। और जैसा मैंने बताया, जो हमारा पेड कोर्स है उसमें हम सारी रेलेवेंट जो गवर्नमेंट स्कीम है उनको डिटेल में पढ़ाएंगे। अभी बजट भी आ जाएगा एक महीने के अंदर अंदर, बजट, इकोनॉमिक सर्वे, वो सब भी हम एग्जाम ओरिएंटेड वे में पढ़ाएंगे। इसके अलावा आरबीआई की सारी रिपोर्ट, आरबीआई के circular, financial management, economic and social issues, current और स्टैटिक दोनों, और आपका जो क्वांट रीजनिंग ये सब तो होगा ही, तो इंग्लिश वगैरह, तो पूरा कंप्लीट कोर्स आपको जो लाइव बैच है उसमें मिलेगा। चलिए अब मैं वीडियो को शुरू करता हूँ।
हम पढ़ेंगे ये सारे: प्रधानमंत्री जनधन योजना, प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना, प्रधानमंत्री मुद्रा योजना, अटल पेंशन योजना, प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना, स्टैंड अप इंडिया योजना और प्रधानमंत्री वाया वंदना योजना। ये सारी जो स्कीम है इन पे आप कम से कम दो से तीन क्वेश्चन हर एग्जाम में एक्सपेक्ट कर सकते हैं। आइए डिटेल में स्टडी करते हैं एक एक करके। पहले बात करते हैं प्रधानमंत्री जनधन योजना। देखो, प्रधानमंत्री जनधन योजना क्यों शुरू की गई थी? जब प्रधानमंत्री मोदी प्रधानमंत्री बने थे 2014 में, तो 15 अगस्त का जो उनका भाषण था, 15 अगस्त 2014 को इंडिपेंडेंस डे स्पीच में from the ramparts of the जो रेड फोर्ट है, वहां से उन्होंने प्रधानमंत्री जनधन योजना स्कीम को अनाउंस किया था और उसी साल ये 2014 में शुरू हो गई थी। ये फाइनेंशियल इंक्लूजन स्कीम है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। फाइनेंशियल इंक्लूजन, इस वर्ड का मतलब ये होता है वित्तीय समावेश, यानी भारत का हर व्यक्ति, हर पर्सन जो है वो बैंकिंग से जुड़े, राइट, तो वो है फाइनेंशियल इंक्लूजन। और इसके क्या-क्या फायदे हैं हम देखेंगे आने वाले समय में। तो फाइनेंशियल इंक्लूजन जो है उसके लिए स्कीम शुरू की गई थी। जितने भी भारत के घर हैं, हाउस होल्ड्स हैं, वो फाइनेंशियल इंक्लूजन हो, बैंकिंग से जुड़े, universal access to banking facilities उन्हें मिले। अब ये फाइनेंशियल इंक्लूजन का फायदा क्या होता है? अगर मान लो भारत के हर व्यक्ति का बैंक अकाउंट है तो इसका फायदा क्या है? इसका फायदा ये है कि भारत की सरकार सारी की सारी फाइनेंशियल सर्विस उन्हें दे सकती है। जैसे अगर उनके पास एक बेसिक सेविंग या डिपॉजिट अकाउंट है, सरकार उनको कल को कोई सब्सिडी देना चाहे तो सीधा उनके अकाउंट में डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर से आ जाएगा। अगर मान लो उनका बैंक अकाउंट ही नहीं है तो सरकार डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर से उन्हें सब्सिडी कैसे देगी, राइट? तो remittance facility, credit facility, insurance facility, pension facility, ये सारी की सारी उनको फैसिलिटी सरकार प्रोवाइड कर सके, इसके लिए ज़रूरी है कि उनके पास एक बैंक अकाउंट होना चाहिए। तो जनधन योजना में क्या है कि सबका एक बेसिक सेविंग अकाउंट खुलता है जिसको बोलते हैं जनधन अकाउंट। और ये अकाउंट आप किसी भी बैंक ब्रांच में ओपन कर सकते हैं, सरकारी बैंक में भी या प्राइवेट बैंक में भी। और इसको खोलने के लिए आपकी जो बैंक मित्र होते हैं वो हेल्प करते हैं, यानी जो बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट होते हैं जिन्हें हम बैंक मित्र कहते हैं, वो भी आपकी हेल्प करते हैं। ठीक है, कंडीशन क्या है प्रधानमंत्री जनधन अकाउंट खोलने के लिए? कंडीशन ये है कि आपका कोई पहले से अकाउंट नहीं होना चाहिए, ये कंडीशन है। और इनमें आप जीरो बैलेंस भी रख सकते हैं, यानी कि अगर आप इसमें जीरो बैलेंस रखेंगे तो आपको कोई पेनल्टी नहीं भरनी पड़ेगी। तो पहले जब भारत में लोग अपने अकाउंट नहीं खोलते थे बैंक में, तो उसका रीज़न क्या था? उसका रीज़न ये था कि बैंक में एक मिनिमम बैलेंस आपको रखना पड़ता है। अब मिनिमम बैलेंस जब रखना पड़ेगा तो फिर वो कहाँ से लाएंगे, गरीब लोग हैं, तो फिर पेनल्टी लगती थी, तो पेनल्टी लग लग के ही वो अमाउंट खत्म हो जाता है।
दूसरी बात यह है, बैंक वगैरह के बारे में उतनी नॉलेज भी नहीं थी। अब इसमें जनधन योजना है, जब इनमें टास्क दिया गया सबको, जितने भी आईएएस ऑफिसर हैं, सिविल ऑफिसर जो हैं, सरकारी बैंक हैं, पूरी उन्होंने अपनी जान लगा दी कि लोगों को सचेत करें, लोगों को बताएं कि जनधन योजना के फ़ायदे क्या हैं, और बहुत सारे फ़ायदे दिए गए, तभी लोग कन्विंस हुए कि ठीक है, अब हम अकाउंट खोलने के लिए तैयार हैं। तो अब देखते हैं बेनिफिट, जो जो लोगों को बेनिफिट प्रॉमिस किए गए, और इनमें काफ़ी चेंजेस आ गए हैं क्योंकि अब इस योजना को काफ़ी टाइम हो गया है। जैसा मैंने बताया 2014 में योजना शुरू हो गई थी और इसको आठ साल पूरे हो चुके हैं, और अगस्त में 2022 आठ साल पूरे हो चुके हैं। तो इसके फ़ायदे क्या हैं वो मैं आपको बताता हूँ। देखो, सबसे पहले तो इसमें एक बेसिक सेविंग अकाउंट मिलता है हर पर्सन को, यानी कि जो अनबैंक्ड पर्सन है, अनबैंक्ड मतलब जिसका पहले से कोई बैंक अकाउंट नहीं है, उसको एक सेविंग अकाउंट मिल गया। और सेविंग अकाउंट में आप जानते हैं जब भी आप पैसे रखते हैं तो उसमें आपको ब्याज भी मिलता है। सेविंग अकाउंट और करंट अकाउंट में यही फर्क होता है, सेविंग अकाउंट में आपको ब्याज मिलता है, करंट अकाउंट में आपको ब्याज नहीं मिलता है। दूसरी सबसे अच्छी बात यह है, इसमें कोई मिनिमम बैलेंस रिक्वायरमेंट नहीं है, यानी प्रधानमंत्री जनधन योजना अकाउंट जो होते हैं, जिन्हें हम जनधन अकाउंट बोलते हैं, उनमें कोई मिनिमम रिक्वायरमेंट नहीं है कि आपको मिनिमम बैलेंस रिक्वायरमेंट, आप जीरो बैलेंस भी रख सकते हो। फिर इंटरेस्ट मिलता है, क्योंकि सेविंग अकाउंट है तो जो भी आप पैसा डिपॉजिट करोगे उसमें इंटरेस्ट आपको मिलता है। सबसे अच्छी बात इसमें रुपे डेबिट कार्ड मिलता है, यानी हर गरीब आदमी के पास अब ना सिर्फ अकाउंट हो गया बल्कि एक डेबिट कार्ड हो गया, और ये डेबिट कार्ड भी रुपे पे है। तो डेबिट कार्ड होने के अपने फायदे हैं, फाइनेंशियल इंक्लूजन, यानी आप उसे डिजिटल इंडिया से भी जोड़ रहे हैं, डिजिटाइज हो रहा है वो वो डेबिट कार्ड यूज करना सीखेगा, तो कैशलेस इकोनॉमी की तरफ भी हम जा रहे हैं। दूसरा, रूपे, रूपे हमारा खुद का प्लेटफॉर्म है, हम वीज़ा मास्टर कार्ड या एमएक्स यूज नहीं कर रहे, हम रूपे यूज कर रहे हैं, तो हमारी इससे जो पावर है, सॉफ्ट पावर, वो भी बढ़ती है। तो रूपे डेबिट कार्ड हर जनधन अकाउंट होल्डर को मिलता है। फिर इसमें एक्सीडेंट इंश्योरेंस कवर मिलता है आपको। देखो, एक्सीडेंट इंश्योरेंस कवर में आपको सबसे बड़ी बात कोई प्रीमियम नहीं भरना। आप अगर कोई भी एक्सीडेंट इंश्योरेंस लेते हैं तो आपको प्रीमियम भरना पड़ता है, इसमें आपको कोई प्रीमियम नहीं भरना और आपको दो लाख रुपए का इसमें एक्सीडेंट इंश्योरेंस कवर है। यानी भारत का कोई भी गरीब आदमी है, अगर उसका जनधन अकाउंट है और उसका एक्सीडेंट हो जाता है तो अस्पताल में दो लाख रुपए तक का उसे एक्सीडेंट इंश्योरेंस कवर मिलेगा। दो लाख रुपए तक सरकार उसका खर्चा उठाएगी। पहले ये अमाउंट एक लाख था, फिर 28 अगस्त 2018 से ये अमाउंट बढ़ा के दो लाख कर दिया था। ठीक है, तो 28 अगस्त 2018, एक्चुअली अगस्त 2018 में इस योजना को चार साल पूरे हो गए थे। तो जब चार साल पूरे हो गए थे तो फिर ये अमाउंट दो लाख कर दिया था। पहले जब शुरू हुई थी तब ये एक लाख रुपए था। तो ये एमसीक्यू बहुत ज्यादा आता है कि प्रधानमंत्री जनधन योजना में जो एक्सीडेंट इंश्योरेंस कवर है वो कितना है, तो आंसर है दो लाख रुपए।
उसके बाद फिर इसमें ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी भी मिलती है। ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी क्या होती है? ओवरड्राफ्ट इसमें दस हजार रुपए तक मिलती है, पहले पांच हजार था। याद रखिए जब ये स्कीम स्टार्ट हुई थी तो ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी पांच हजार थी, फिर इसको बढ़ा के दस हजार कर दिया गया था। और इसमें दो हजार रुपए तक कोई कंडीशन अटैच नहीं है, यानी दो हजार रुपए का ओवरड्राफ्ट आपको निःशर्त मिलेगा। और उसके बाद फिर आपका देखेंगे वो अकाउंट कैसा है, कितना पैसा उसमें रहता है, आपकी आर्थिक स्थिति कैसी है, उसके बाद फिर आपको ओवरड्राफ्ट अलाउ करेंगे। अब ओवरड्राफ्ट समझते हैं क्या होता है। मान लो आपके अकाउंट में पांच हजार रुपए हैं सिर्फ, और आपको कहीं पे अर्जेंट खर्चा करना पड़े सात हजार, तो क्या आप दो हजार रुपये ये एक्स्ट्रा खर्च कर सकते हैं? हाँ, क्योंकि इसमें दो हजार रुपये आपको बिना शर्त के ओवरड्राफ्ट मिलता है। ओवरड्राफ्ट एक प्री अप्रूव्ड लोन होता है, यानी आपको पहले से ही सरकार एक प्री अप्रूव्ड लोन दे रही है कि दो हजार रुपये, यानी आपके अकाउंट में अगर पांच हजार रुपये हैं तो आप सात हजार रुपये का भी चेक काट सकते हो। क्यों? क्योंकि आपको दो हजार का ओवरड्राफ्ट है। वैसे तो दस हजार का है, लेकिन दो हजार तो अनकंडीशनल है। और अगर आपकी क्रेडिट हिस्ट्री अच्छी है, आप अपने अकाउंट को काफ़ी ज़्यादा यूज़ कर रहे हो, आपकी फाइनेंशियल स्टेटस भी ठीक है, तो ये ओवरड्राफ्ट बढ़ के दस हज़ार तक हो सकता है। अगर आपको मान लो दस हज़ार ओवरड्राफ्ट मिल गया, मतलब ये है अगर आपके अकाउंट में पाँच हज़ार है तो आप पंद्रह हज़ार रुपये तक की पेमेंट भी कर सकते हो, क्योंकि दस हज़ार रुपये आपको प्री अप्रूव्ड लोन मिल जाएगा। तो टोटल ओवरड्राफ्ट कितना है जो एमसीक्यू आता है वो है दस हज़ार, लेकिन आपकी एक्स्ट्रा नॉलेज के लिए बता रहा हूं कि दस हज़ार में से दो हज़ार रुपये जो है वो बिना किसी कंडीशंस के है ओवरड्राफ्ट। Is it clear? और 18 से पैंसठ साल की उम्र है। एक्चुअली क्या था, पहले 18 से 60 था। अगर आपको मान लो जनधन अकाउंट खोलना है तो जो एज थी वो कितनी है, वैसे तो आप 10 साल के हो तो भी अकाउंट खोल सकते हो, लेकिन जब तक आप 18 के नहीं हो जाते तो जो भी आपके गार्जियन हैं या पेरेंट्स हैं वो मैनेज करेंगे उसे। एक बार आप 18 के हो गए तो वो अकाउंट आप फुल्ली इंडिपेंडेंटली मैनेज करोगे। तो एग्जाम में क्वेश्चन आ जाए अगर कि मिनिमम एज कितनी है जनधन अकाउंट खोलने के लिए, तो वो है 10 साल। 10 साल का बच्चा भी जनधन अकाउंट खोल सकता है, लेकिन जब तक वो 18 का नहीं होता वो अकेले मैनेज नहीं करेगा, ठीक है। और ओवरड्राफ्ट के लिए 18 से पैंसठ, मतलब आपकी जो मिनिमम एज है ओवरड्राफ्ट अवेल करने के लिए वो 18 होनी चाहिए, और जो अपर एज है लिमिट वो है पैंसठ साल। फिर जनधन में क्या आपको डेथ बेनिफिट मिलता है? हाँ, तीस हजार रुपए का डेथ बेनिफिट है। ये एमसीक्यू बहुत ज्यादा आता है कि अगर आपके पास जनधन अकाउंट है और अगर आपकी डेथ हो जाती है तो परिवार को क्या मिलेगा कुछ कोई? तो हाँ, तीस हजार रुपये मिलेंगे। और अगेन इस तीस हजार लाइफ इंश्योरेंस के लिए आपको कोई भी प्रीमियम नहीं भरना, और दो लाख रुपए की एक्सीडेंट इंश्योरेंस के लिए भी आपको कोई प्रीमियम नहीं भरना। यानी बैठे बैठे आपका लाइफ इंश्योरेंस हो गया और बैठे बैठे आपका हेल्थ वो हो गया, एक्सीडेंट इंश्योरेंस हो गया, ठीक है। और हेल्थ इंश्योरेंस आयुष्मान भारत में होता ही है सबका, जो पांच लाख रुपए एक परिवार का एक साल में। तो सोशल सिक्योरिटी में भी जनधन अकाउंट बहुत हेल्प करता है। सोशल सिक्योरिटी मतलब सामाजिक सुरक्षा में भी बहुत बड़ा योगदान इसका है।
फिर एक मोबाइल ऐप भी लॉन्च की गई थी, जनधन दर्शक। ये मोबाइल ऐप जो है सिटीजन सेंट्रिक मोबाइल ऐप है। इसमें आप बैंकिंग इंफ्रास्ट्रक्चर को लोकेट कर सकते हो जीपीएस की मदद से। कोई भी ब्रांच बैंक की, ATM, bank Mitra, post office, common service centre location वगैरह, ये आप सब इस पे देख सकते हो। जनधन के छह पिलर होते हैं। ये छह पिलर क्या हैं? ये फाइनेंशियल इंक्लूजन के भी छह पिलर हैं। आप सबको बैंक अकाउंट दो, क्रेडिट दो, इंश्योरेंस दो, पेंशन दो, फाइनेंशियल लिटरेसी दो, राइट, और जो बैंकिंग एजेंट्स हैं उनका पेनिट्रेशन इंक्रीज करो। तो इनको बोलते हैं छह पिलर, और ये डिजाइन किए गए हैं भारत में फाइनेंशियल इंक्लूजन को प्रमोट करने के लिए। प्रधानमंत्री जनधन योजना के जो अकाउंट हैं उनका एक बहुत बड़ा फायदा ये है कि डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर। अब सरकार के पास बैंक अकाउंट हो गए तो उन्हें सब्सिडी देनी है। मान लो प्रधानमंत्री उज्ज्वल योजना में एलपीजी गैस सिलेंडर खरीदने के लिए सब्सिडी देनी है तो वो सीधे डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर के थ्रू अकाउंट में आ जाएंगे। इसी तरह आप प्रीमियम भर सकते हो। अगर मान लो आपको कोई सरकारी योजना है जैसे प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना, प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना, अटल पेंशन योजना, अगर आपको इनका प्रीमियम भरना है तो आपके पास अब बैंक अकाउंट है, क्योंकि इनके प्रीमियम आप कैश में नहीं भर सकते, इनके प्रीमियम आप सिर्फ अपने अकाउंट से भर सकते हो, ये भी ध्यान रखिए। आपके पास बैंक अकाउंट होना जरूरी है इन सब सामाजिक सुरक्षा की जो योजना है उनके लिए। इसी तरह से मुद्रा योजना का अगर आप फायदा लेना चाहते हो तो मुद्रा लोन भी आपके बैंक अकाउंट में आ जाएगा। बैंक अकाउंट में आने का फायदा क्या होता है? बैंक अकाउंट में फायदा ये होता है आने का कि आप ये इस बात की श्योरिटी है आपको कि जो पैसा है वो सीधे अकाउंट में जा रहा है, मतलब सही हाथों में पहुंच रहा है। फिर इसमें कोई भी बेनिफिट है, मतलब सरकार बहुत तरह की स्कॉलरशिप चलाती है, सब्सिडी देती है, पेंशन है, कोविड रिलीफ फंड वगैरह, ये सारे बैंक अकाउंट में आ जाते हैं। तो जनधन का बहुत बड़ा फायदा ये है। अब ये एक टेबल है जो दिखाती है कि हमारे जो सरकारी बैंक हैं वो कितने इतने इंपॉर्टेंट क्यों हैं। तो टोटल अकाउंट जो खुले हैं जनधन में अभी तक, मैं बता रहा हूं, लेटेस्ट बता रहा हूं ये मैं आपको 27 जुलाई 2022 तक, ठीक है, जो ऑफिशियल वेबसाइट पे अवेलेबल है, 46 करोड़ 11 लाख टोटल जनधन अकाउंट खुले हैं इंडिया में। सोचिए, और ये वो लोग हैं जिनके पहले बैंक अकाउंट नहीं थे, क्योंकि जनधन अकाउंट खोलने के लिए अनबैंक्ड होना चाहिए पर्सन को। तो 46 करोड़ 11 लाख बैंक अकाउंट खुले हैं, और इनमें से अगर मैं आपको बताऊं कि सरकारी बैंकों में कितने खुले हैं तो आप देख सकते हैं 36 करोड़ 31 लाख, यानी 46 करोड़ में से 36 करोड़ बैंक अकाउंट तो सरकारी बैंकों में खुले हैं। उसके बाद रीजनल रूरल बैंक में खुले हैं 8.5 करोड़, और देखिए प्राइवेट बैंक, प्राइवेट बैंकों में सिर्फ 1.3 करोड़। तो अगर कोई पूछे कि सरकारी बैंक इतना नुकसान देते हैं, नॉन परफॉर्मिंग एसेट ज़्यादा रहते हैं, ये वो, तो क्या सरकारी बैंक भारत में होने चाहिए, क्या आप प्राइवेटाइज कर दो? आप यहाँ पे आपके सामने तस्वीर साफ है। प्राइवेट बैंक का पर्पज होता है सिर्फ प्रॉफिट।
सरकारी बैंक जो होते हैं उनका जो पर्पज़ होता है वो सोशल वेलफेयर भी होता है, प्रॉफिट भी होता है, वो स्कीम्स को भी लागू करवाते हैं, इंप्लीमेंट भी करवाते हैं। तो 46 करोड़ अकाउंट में से 36 करोड़ पब्लिक सेक्टर बैंक और रीजनल रूरल बैंक भी, वो सरकारी बोल दो आप उसे, मेजोरिटी तो सरकार के पास ही होता है उसमें, वो भी सरकारी ही होते हैं, राइट। तो उसमें ध्यान रखिए कि रीजनल रूरल बैंक जो हैं, अगर आप टोटल इनको मिला दें तो आप देख सकते हैं कि 46 में से लगभग 44 45 करोड़ तो सरकारी बैंकों में ही खुले हैं, बस एक करोड़ से थोड़े ज़्यादा हैं जो प्राइवेट बैंकों में खुले हैं। इज इट क्लियर एकदम? ये क्लियर है आपको जनधन के बारे में? और बाकी इसमें महिलाएं जो हैं वो बहुत बेनिफिशियरी हैं, रूरल अर्बन फीमेल बेनिफिशियरीज बहुत ज़्यादा हैं, 20 करोड़ जो है वो रूरल और अर्बन फीमेल बेनिफिशियरी हैं। तो इससे भी काफ़ी कुछ पता चलता है, क्योंकि अगर आप यहाँ पे देखें कि total rural urban female beneficiary कितनी है सरकारी बैंकों में, रूरल रूरल बैंक और प्राइवेट बैंक, तो 46 करोड़ में से 25 करोड़ तो महिलाएं हैं रूरल और अर्बन एरिया में मिला के, जिन्होंने बेनिफिट करा है जनधन अकाउंट से, राइट। तो ये सब चीज़ें बताती हैं कि जनधन योजना जो है काफ़ी सक्सेसफुल है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। चलिए अब हम आते हैं प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना। प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना, ये तीन स्कीम है, प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना, जीवन ज्योति बीमा योजना, अटल पेंशन योजना, तीनों एक ही दिन शुरू की गई थी। ये वेस्ट बंगाल से शुरू की थी प्रधानमंत्री मोदी ने 9 मई 2015 को। ये सोशल सिक्योरिटी स्कीम है। तो प्रधानमंत्री जीवन ज्योति नाम से पता चल रहा है, ये लाइफ इंश्योरेंस स्कीम है। ये स्कीम अगर आपको अवेल करनी है तो आपकी उम्र 18 से 50 के बीच में होनी चाहिए। ये आपको सब कुछ याद रखना है, जो भी चीजें मैं स्लाइड पे हैं सब कुछ इंपॉर्टेंट है। प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना में 18 से 50 के बीच में आपकी उम्र होनी चाहिए अगर आप इस योजना का लाभ लेना चाहते हैं। और इसमें जो भी आप प्रीमियम भरेंगे वो आपके अकाउंट से ऑटो डेबिट होता है, यानी कि आप कैश में प्रीमियम नहीं भर सकते, आपको जो है वो ऑटो डेबिट होता है आपके अकाउंट से। आधार जो है उससे केवाईसी होता है आपके बैंक अकाउंट का, तो Aadhaar is the primary KYC. तो इसमें कितना पैसा मिलता है डेथ होने पे? 2 लाख रुपए परिवार को मिलते हैं। और ये पीरियड क्या होता है इसमें? हर साल की 1 जून से लेके अगले साल की 31 मई का एक साल होता है। अगर आपको ये योजना में अप्लाई करना है तो आपका प्रीमियम 1 जून से पहले पहले बैंक अकाउंट से ऑटोमेटिकली कट जाता है, ठीक है। तो मान लो आपका प्रीमियम अगर कट गया, लेट से 31 मई को कट गया आपके बैंक अकाउंट से प्रीमियम, ठीक है, तो अब आप 1 जून से अगले साल की 31 मई तक के लिए एलिजिबल हो गए। अगर इस एक साल में डेथ हो गई तो आपके परिवार को 2 लाख मिल जाएंगे, अगर नहीं तो फिर रिन्यू कर लो, एक साल बाद फिर प्रीमियम भर दो। और प्रीमियम कुछ भी नहीं, बहुत कम प्रीमियम होता है इसमें। प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा जो योजना है इसमें कितना प्रीमियम होता है, तो इसमें चार सौ छत्तीस रुपये प्रीमियम आपको एक साल में भरना है।
सिर्फ, दैट्स इट. और ये प्रीमियम जैसा मैंने बताया, ये 31 मई को या 31 मई से पहले पहले आपके अकाउंट से ऑटो डेबिट हो जाता है, अपने आप कट जाता है पैसा। और अगर कट गया तो मतलब साफ है, 1 जून से लेके अगले साल की 31 मई तक एक साल के लिए आप सुरक्षित हो गए, आपको जीवन बीमा मिल गया। तो हर साल आपको प्रीमियम भरना है आने वाले साल के लिए, और वो साल स्टार्ट होता है 1 जून से। तो प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना में चार सौ छत्तीस रुपए आपके अकाउंट से ऑटो डेबिट हो जाते हैं। इस स्कीम को लागू करता है लाइफ इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन। तो एल आई सी स्कीम की इंप्लीमेंटिंग एजेंसी है, जो भी स्कीम्स के सब कुछ है वो यही करती है। जो बैंक के साथ टाई अप वगैरह होते हैं एल आई सी ही करती है स्कीम को लेकर। और अभी तक मैं लेटेस्ट डेटा अगर आपको बताऊं, 23 जून 2022 तक का डेटा अवेलेबल है, तो 13 करोड़ से ज़्यादा लोग प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना में एनरोल कर चुके हैं। और ये एनरोलमेंट पॉसिबल नहीं था जनधन अकाउंट अगर नहीं होते, क्योंकि ज़्यादातर तो ऑब्वियसली गरीब लोग हैं जो प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना जो सब्सक्राइबर है इनके, और वो अकाउंट नहीं होता तो कैसे करते, क्योंकि इसमें सिर्फ अकाउंट से ही ऑटो डेबिट चार सौ छत्तीस रुपये अगर होंगे तो ही जो है वो आप ऑटो डेबिट के थ्रू ही प्रीमियम भर सकते हो, कैश में नहीं भर सकते। तो बिना अकाउंट के ये योजना का लाभ भी आप नहीं ले सकते थे। अब बात करते हैं प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना। मिलते जुलती है, वही 9 मई 2015 को प्रधानमंत्री मोदी ने लॉन्च करी थी। ये 18 से 70 के लिए है। याद रखिए, प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना 18 से 50 थी और प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना 18 से 70 साल के बीच इस आपकी उम्र होनी चाहिए अगर आप इस योजना को लेना चाहते हैं। और इसमें वही है सेम, 1 जून से लेके 31 मई तक साल होगा। और अगर आपको अप्लाई करना है इसमें तो प्रीमियम भरना पड़ेगा 31 मई या उससे पहले, ठीक है। और फिर 1 जून से अगले साल की 31 मई तक आप एक साल के लिए सिक्योर हो गए। आधार से केवाईसी करा लो अपने बैंक अकाउंट का। और ये क्या है स्कीम, इसमें नाम से पता चल रहा है ये बेसिकली एक्सीडेंट के लिए है, सुरक्षा बीमा, आपकी सुरक्षा के लिए बीमा। एक्सीडेंट अगर हो गया, उसमें अगर पार्शियल डिसेबिलिटी है तो 1 लाख रुपए तक आप कवर्ड हो, और अगर एक्सीडेंट की वजह से डेथ हो जाती है या पूर्ण अपंगता आ जाती है तो 2 लाख रुपए। मैं रिपीट कर देता हूं, अगर डेथ हो जाती है एक्सीडेंट की वजह से या फुल डिसेबिलिटी आ जाती है तो मतलब इसमें 2 लाख रुपए मिलते हैं। डेथ के केस में परिवार को 2 लाख, और अगर फुल डिसेबिलिटी है तो आपको ही 2 लाख मिल जाएंगे। अगर पार्शियल डिसेबिलिटी है तो 1 लाख रुपए मिलते हैं, लेकिन कॉज जो है वो एक्सीडेंट होना चाहिए, नेचुरल नहीं, ठीक है। तो ये है प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना। प्रीमियम कितना भरना है आपको? 31 मई से पहले पहले आपके अकाउंट से ऑटो डेबिट होना जाना चाहिए 20 रुपए, सिर्फ 20 रुपए, बस 20 रुपए में सोचिए 2 लाख रुपए का आपको सुरक्षा बीमा योजना मिल गया, एक्सीडेंट इंश्योरेंस मिल गया, सिर्फ 20 रुपए। तो ये भी सोशल सिक्योरिटी स्कीम है, और ये भी अगर आपके पास बैंक अकाउंट नहीं है तो नहीं ले सकते आप, और जनधन अकाउंट होने का फायदा ये गरीब आदमी अब इसे ले सकता है। तो ये स्कीम कौन देता है? Public sector general insurance companies देती हैं या जिन्होंने बैंक के साथ टाई अप वगैरह किए होते हैं, वो इनको दे सकती हैं। ठीक है, इसमें कितने लोगों ने लिए ये आप देख सकते हैं, उनतीस करोड़ लोग हैं भारत के जिन्होंने 30 जून 2022 तक प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना में एनरोल किया है। अब बात करते हैं अटल पेंशन योजना। जब भी आपको स्कीम पढ़ेंगे ये याद रखिए उसमें एज रेंज कितनी है। जैसे अटल पेंशन योजना 18 से 40 है, जीवन ज्योति बीमा योजना 18 से 50 और सुरक्षा बीमा योजना 18 से 70। फिर प्रीमियम कितना कितना होता है, तो प्रीमियम डिपेंड करता है। जीवन ज्योति में चार सौ छत्तीस रुपये था, सुरक्षा बीमा योजना में सिर्फ बीस रुपये है और अटल पेंशन योजना में डिपेंड करेगा आप कितनी पेंशन चाहते हो। तो अटल पेंशन योजना भी 9 मई 2015 को प्रधानमंत्री मोदी ने बंगाल से शुरू करी थी। और आप अटल पेंशन योजना जो है, अगर आपके पास सेविंग बैंक सेविंग अकाउंट है या post office saving bank account है तो आप जो है इसको ले सकते हो। इसमें आपको मिनिमम पेंशन मिलेगी एक हज़ार और मैक्सिमम मिलेगी पाँच हज़ार रुपये महीना जब आपकी उम्र साठ साल हो जाएगी। उसी हिसाब से प्रीमियम भरना है। आप ज़्यादा पेंशन चाहते हो तो ज़्यादा प्रीमियम भरना है। अगर आप चाहते हो आपको सिर्फ हज़ार रुपये पेंशन मिले साठ साल के बाद हर महीने, तो उसी हिसाब से प्रीमियम भरना है। पाँच हज़ार चाहिए तो उसी हिसाब से भरना है। तो ये है अटल पेंशन योजना। तो अटल पेंशन योजना में आप क्या करेंगे, अपना जो पेंशन कॉर्पस है वो आप एक्यूमुलेट होता रहेगा आपका साठ साल की उम्र तक, और फिर जो है साठ साल होने के बाद आपको पेंशन जो है वो मिलनी स्टार्ट हो जाएगी। एक बात और, अगर डेथ हो जाती है इसमें पर्सन की जिसने ये योजना ली है, तो उसकी स्पाउस को मिलती रहेगी पेंशन, और अगर स्पाउस की भी डेथ हो जाती है तो जो पूरा पेंशन कॉर्पस है वो किसी नॉमिनी को मिल जाएगा। जैसे मान लो कोई पर्सन है रमेश, रमेश की डेथ हो गई, ठीक है, तो रमेश की वाइफ को भी पेंशन मिलती रहेगी जितने भी उसने लिए, एक हज़ार, दो हज़ार, तीन हज़ार, चार हज़ार, पाँच हज़ार, पांच स्लैब होते हैं इसमें, एक हज़ार और फिर एक हज़ार के मल्टीपल में मैक्सिमम पाँच हज़ार रुपये महीना। तो जितने भी उसने ली होगी उसी हिसाब से मिलती रहेगी। फिर रमेश की डेथ हो गई तो वाइफ को मिलती रहेगी, वाइफ की भी डेथ हो गई तो फिर जो लमसम है, पेंशन तो नहीं मिलेगी फिर, लेकिन जो लमसम मिल जाएगा पूरा, जो नॉमिनी है उसको मिल जाएगा। तो ये अटल पेंशन योजना के बहुत फायदे हैं। अगर प्री मैच्योर डेथ भी हो जाती है सब्सक्राइबर की तो भी सरकार जो है उसके स्पाउस को, और स्पाउस की भी डेथ हो जाती है तो जो नॉमिनी है उसे फिर जो अमाउंट है वो मिल जाता है। ठीक है, तो आफ्टर द डेथ अगर सब्सक्राइबर की भी और स्पाउस की दोनों की भी डेथ हो गई तो नॉमिनी जो है उसे बेनिफिट मिलते रहते हैं। कोई डाउट इसमें? तो कितने लोगों ने ली है ये योजना? ये जो डेटा अवेलेबल है सरकारी वेबसाइट पे 31 जुलाई 2021 तक का अवेलेबल है, एक साल पुराना डेटा है, तो लगभग 32 करोड़ लोग जो हैं उन्होंने इसको अटल पेंशन योजना का लाभ लिया है। अब बात करते हैं प्रधानमंत्री मुद्रा योजना। प्रधानमंत्री मुद्रा योजना, और ये जितनी भी योजनाएं बता रहा हूं इनको मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस चलाती है। मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस में छह डिपार्टमेंट होते हैं, उनमें से एक होता है डिपार्टमेंट ऑफ फाइनेंशियल सर्विसेज, वो इन स्कीम्स को चलाता है। तो प्रधानमंत्री मुद्रा योजना जो है इसको भी department of financial services ministry of finance चलाता है, लेकिन लागू करने में हेल्प करता है SIDBI, small industries development bank of India.
तो प्रधानमंत्री मुद्रा योजना जो है ये एक स्कीम है जो प्रधानमंत्री मोदी ने 2015 में लॉन्च करी थी 8 अप्रैल को। इसमें आप 10 लाख रुपए तक का लोन ले सकते हैं, ठीक है। Non corporate, non farm, small या माइक्रो एंटरप्राइजेस को 10 लाख रुपए तक का लोन मिलता है और इनको हम मुद्रा लोन्स बोलते हैं। ये प्रधानमंत्री मुद्रा योजना के तहत दिए जाते हैं। ये जो लोन है ये कौन-कौन दे सकता है मुद्रा योजना के? कमर्शियल बैंक दे सकते हैं, रीजनल रूरल बैंक दे सकते हैं, स्मॉल फाइनेंस बैंक दे सकते हैं, माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशन दे सकते हैं और नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी भी मुद्रा लोन दे सकती है प्रधानमंत्री मुद्रा योजना के तहत। आप चाहें तो एक वेबसाइट भी है उद्यमी मित्र डॉट इन, उस पर जाके भी आप लोन के लिए आवेदन दे सकते हैं। तो मुद्रा की फुल फॉर्म क्या है? मुद्रा की फुल फॉर्म है micro units development and refinance agency limited. मैं रिपीट करता हूं, micro units development and refinance agency. ये भारत की सरकार ने सेटअप किया था एक मुद्रा बैंक इसके लिए, राइट। और मुद्रा बैंक जब इनिशियली बना था तो ये सिडबी की होली ओन्ड सब्सिडरी थी, यानी इसमें मुद्रा बैंक में जो भी कैपिटल आता था वो सिडबी से आता था, small industries development bank of India से आता था। पूरा 100% कैपिटल सिडबी ही कंट्रीब्यूट करता था। अभी जो मुद्रा बैंक है उसमें 1000 करोड़ रुपए का ऑथोराइज कैपिटल है और जो पेड अप कैपिटल है वो है 750 करोड़, और ये पूरा का पूरा सिडबी ने डाला है, ठीक है। अब अचीवमेंट देखते हैं प्रधानमंत्री मुद्रा योजना के। प्रधानमंत्री मुद्रा योजना के अगर मैं सिर्फ एक साल के अचीवमेंट देखूं, फाइनेंशियल ईयर 22 जो लेटेस्ट अवेलेबल डेटा है, तो टोटल जो लोन है आप देख सकते हैं पांच करोड़ सैंतीस लाख पिचानवे हजार पांच सौ छब्बीस, यानी लगभग साढ़े पांच करोड़ लोगों ने लोन लिया है प्रधानमंत्री मुद्रा योजना के तहत। टोटल अमाउंट का जो लोन डिसबर्स किया है सरकार ने, आप देख सकते हैं यहाँ पे 3.4 लाख करोड़, 3.4 लाख करोड़ का जो लोन है वो सैंक्शन किया है। फिर यहाँ पे मैंने और भी डीप जाके डेटा निकाल लिया वेबसाइट से कि हर राज्य का निकाल लिया कि भाई किस राज्य को कितना मिला है। आप देख सकते हैं यहाँ पे कि पश्चिम बंगाल को लोन सबसे ज्यादा मिला है प्रधानमंत्री मुद्रा योजना के तहत। प्रधानमंत्री मुद्रा योजना के तहत बंगाल ने जो टोटल लोन दिया है अपने इंडस्ट्रीज को वो दिया है 33,949 करोड़। और दूसरे नंबर पे कौन सा था? तो बंगाल के बाद जो दूसरे नंबर पे था वो था उत्तर प्रदेश, ठीक है। दूसरे नंबर पे था वो था यूपी। आप यहाँ पे देख सकते हैं यूपी का जो अमाउंट है वो है 32,850 करोड़, 32,850 करोड़। और उसके बाद तीसरे नंबर पे तमिलनाडु, तमिलनाडु का है बत्तीस हजार दो सौ बासठ करोड़। तो पहले नंबर पे बंगाल तैंतीस हजार नौ सौ उनचास, यानी लगभग चौंतीस हजार करोड़। ये मैं बात कर रहा हूं फाइनेंशियल ईयर 22 की। बंगाल ने लोन सबसे ज्यादा दिया है, बिगेस्ट बेनिफिशियरी रहा मुद्रा लोन्स का। दूसरे नंबर पे यूपी और तीसरे नंबर पे तमिलनाडु। फिर मैंने ये भी देखा कि जितने भी बैंक हैं, बैंक वाइज ब्रेकअप करके देखा कि फाइनेंशियल ईयर 2022 में सबसे ज्यादा मुद्रा लोन किसने दिया है, और मैं सरप्राइज हुआ कि जो इंडसइंड बैंक है उसने मुद्रा लोन सबसे ज्यादा दिया है, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इंडसइंड बैंक, ये आपको थोड़ा छोटा दिख रहा होगा, टेबल एक्चुअली बहुत बड़ी है, बहुत सारे बैंक हैं इंडिया में। इकतालीस हजार नौ सौ चवालीस करोड़, रुपए का लोन, मुद्रा लोन इंडसइंड बैंक ने दिया है, राइट। तो इंडसइंड बैंक मुद्रा लोन देने के मामले में काफी आगे रहा। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने दिया है अट्ठाईस हजार करोड़ का लोन, मुद्रा लोन। इंडसइंड बैंक ने दिया है 41,944 करोड़ का लोन। तो टोटल मुद्रा लोन कितने हो गए हैं? वैसे तो 2015 की योजना है तो सात साल हो गए, लेकिन मोदी सरकार के आठ साल हो गए, तो 35 करोड़ लोग हैं जो मुद्रा लोन ले चुके हैं और 35 करोड़ में से 23 करोड़ महिलाएं हैं। और ये लोन क्यों दिए जाते हैं? प्रधानमंत्री मुद्रा लोन क्यों दिए जाते हैं? बिजनेस शुरू करने के लिए लिए जाते हैं मेनली, या तो बिजनेस शुरू करने के लिए या वर्किंग कैपिटल के लिए, राइट। लेकिन एक नुकसान भी है कि नॉन परफॉर्मिंग एसेट भी बहुत ज्यादा है। अगर आप देखें तो सिर्फ एक साल में फाइनेंशियल ईयर 21 में चौंतीस हजार करोड़ के non performing asset Mudra loans में देखने को मिले, ठीक है ना। तो ये भी ध्यान रखना है आपको कि मुद्रा लोन्स में नॉन परफॉर्मिंग एसेट भी काफी ज्यादा है। फिर मुद्रा में तीन तरह के लोन होते हैं, एक शिशु, एक किशोर और एक तरुण। ये एमसीक्यूज के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। शिशु में आप पचास हजार रुपए तक का लोन ले सकते हो, ठीक है। पचास हजार रुपए तक का लोन लेते हो तो उसे शिशु लोन बोलते हैं। किशोर, अगर आपकी मान लो कंपनी थोड़ी और बड़ी है, थोड़ा ज्यादा लोन चाहिए तो किशोर कैटेगरी में आ जाओ। किशोर कैटेगरी में आपको पचास हजार एक से लेकर पांच लाख तक का लोन मिलता है। और तरुण, तरुण में पांच लाख एक से लेकर दस लाख तक का लोन मिलता है। इसीलिए कहते हैं मुद्रा लोन आप मैक्सिमम कितना ले सकते हो? दस लाख, ठीक है ना। तो आप दस लाख रुपए तक का लोन ले सकते हो, दस लाख से ज्यादा प्रधानमंत्री मुद्रा योजना के तहत नहीं ले सकते। तो कोई मिनिमम लोन अमाउंट नहीं है, आप चाहो तो एक रुपया ले लो लोन, राइट। कोई मिनिमम कुछ नहीं है ऐसा कोई, लेकिन हाँ मैक्सिमम लिमिट है, मैक्सिमम है दस लाख रुपए। दस लाख रुपए से ज्यादा आप नहीं ले सकते, ये मैक्सिमम लिमिट है, क्लियर। और दूसरी बात, आपको इसमें कोलेटरल भी नहीं रखवाना, ये पूरा लोन कोलेटरल फ्री होता है। इसीलिए ये भी एक रीजन है कि ये अनसिक्योर्ड लोन है, क्योंकि कोलेटरल फ्री होता है, आपको कोलेटरल रखने की जरूरत नहीं है। इतना ही नहीं, आपको प्रोसेसिंग चार्जेस भी नहीं देने अगर आप मुद्रा लोन लेते हो तो। अब बात करते हैं अगली योजना, stand up India. Stand up India क्या है? स्टैंड अप इंडिया ये है कि हमें एस सी एस टी जो लोग समुदाय है और जो महिलाएं हैं, ये समाज के वंचित वर्ग हैं, मार्जिनलाइज्ड कम्युनिटीज हैं, तो इन्हें हमें एंटरप्रेन्योर बनाना है, उद्यमी बनाना है। इसका नाम है स्टैंड अप इंडिया। ये योजना जो है इसको भी काफी टाइम हो गया है, स्टैंड अप इंडिया योजना, और इस ये जो योजना है इसको भी small industries development bank of India implement करता है। तो स्टैंड अप इंडिया योजना में आप कितना लोन ले सकते हो बिजनेस शुरू करने के लिए? आप 10 लाख रुपए मिनिमम और मैक्सिमम 1 करोड़, यानी 10 लाख रुपए से 1 करोड़ के बीच में आप लोन ले सकते हो, ठीक है। और ये मैंडेटरी है। कैसे मैंडेटरी कराए? जितनी भी बैंक ब्रांचेज हैं, ध्यान से सुनना, जितनी भी बैंक ब्रांचेज हैं बैंकों की, हर ब्रांच को कम से कम एक लोन तो देना पड़ेगा। अब या तो वो एक लोन एस सी एस टी को दे या वो वुमेन को दे, वो उसके ऊपर है, ठीक है। तो एस सी एस टी में से किसी एक को देना है और एक वुमेन को देना है, यानी हर ब्रांच को दो लोन देने पड़ेंगे। मैं रिपीट करता हूं, हर बैंक ब्रांच को ये मैंडेटरी कर दिया गया है पर बैंक ब्रांच को क्या कि उन्हें दो लोन तो देने पड़ेंगे। इनमें से एक लोन एससी या एसटी को मिलेगा, किसी भी एससी या एसटी पर्सन को एक लोन मिलेगा इनमें से, ठीक है, और एक लोन महिलाओं को मिलेगा। एटलीस्ट वन वुमेन पर बैंक ब्रांच और एटलीस्ट वन शेड्यूल कास्ट या शेड्यूल ट्राइब पर्सन। तो हर बैंक ब्रांच को दो लोन तो देने पड़ेंगे ही। क्लियर? और ये लोन मिनिमम 10 लाख मैक्सिमम 1 करोड़ तक के हो सकते हैं बिजनेस शुरू करने के लिए। ये बिजनेस ग्रीनफील्ड होना चाहिए, यानी पूरा एकदम नया बिजनेस होना चाहिए। ऐसा नहीं कि पहले ही कोई बिजनेस है उसी को आप बढ़ाने के लिए लोन ले रहे हैं, नहीं, पूरा ग्रीनफील्ड बिजनेस होना चाहिए। क्लियर? और ये जो आप बिजनेस करोगे मैन्युफैक्चरिंग में भी कर सकते हो, सर्विसेज में भी कर सकते हो, ट्रेडिंग सेक्टर में भी कर सकते हो, किसी में भी कर सकते हो। अगर मान लो, अगर मान लो लेट सपोज अब कोई बिजनेस शुरू कर रहे हैं चार लोग मिलके, इनमें एक एससी है, एक एसटी है, ठीक है, और एक जनरल कैटेगरी का है, या तीन लोग मिलके बिजनेस शुरू कर रहे हैं, एससी, एसटी और एक जनरल वाला, तो फिर कैसे करेंगे? तो इसमें अगर एससी, एसटी या वुमेन है उसके नाम पे इक्यावन परसेंट होना चाहिए वो कंपनी। मैं रिपीट करता हूं, अगर कोई ऐसी कंपनी है जिसमें मल्टीपल शेयर होल्डर हैं, ठीक है, तो उस कंपनी को स्टैंड अप इंडिया के तहत लोन तभी मिलेगा जब कम से कम 51% शेयर होल्डिंग या तो एससी एसटी की है या वुमेन एंटरप्रेन्योर की है, तभी मिलेगा, तब वो अप्लाई कर सकता है और 10 लाख से 1 करोड़ तक का लोन ले सकता है। तो इसमें एलिजिबिलिटी क्या है? 18 साल उम्र होनी चाहिए, एससी एसटी या वुमेन एंटरप्रेन्योर होने चाहिए, ठीक है, 18 साल उम्र होनी चाहिए और आपका जो ग्रीनफील्ड बिजनेस होना चाहिए, ब्राउनफील्ड नहीं। ग्रीनफील्ड मतलब पूरा नया बिजनेस आपको शुरू करना है। ये लोन आपको 7 साल में चुकाना है और मोराटोरियम पीरियड है 18 महीने। मोराटोरियम मतलब, मोराटोरियम मतलब वो पीरियड जिसमें आपको मूलधन या ब्याज नहीं देना। 18 महीने तक ना तो आपको, मान लो आपने लोन ले लिया, 5 लाख का ले लिया, तो ये 5 लाख और ब्याज आपको 18 महीने तक नहीं देना, ठीक है, ना तो प्रिंसिपल ना इंटरेस्ट, क्योंकि बिजनेस शुरू कर रहे हो अभी तो आप पैसा जनरेट करने में टाइम लगता है, तो 18 महीने तक आपको कोई ब्याज या प्रिंसिपल अमाउंट नहीं लौटाना बैंक को। आप 7 साल के अंदर आपको पूरा लोन रीपे करना है। तो ये जो स्कीम है इसको department of financial services, ministry of finance, government of India चलाता है और सिडबी जो है उसको इंप्लीमेंट करने में हेल्प करता है। अब अभी तक क्या स्टेटस है इसमें बताऊं आपको, तो यहाँ पे देखो आप, टोटल 19,310 एससी, छह हजार तीन, छह हजार चार सौ पैंतीस एसटी और 1 लाख से ज्यादा महिलाएं लोन ले चुकी हैं, ठीक है ना। तो 30,000 करोड़ रुपए से ज्यादा सैंक्शन हो चुका है 6 सालों में। स्टैंड अप इंडिया स्कीम जब आई थी 2016 में, तो 6 साल हो गए इसको और 30,000 करोड़ रुपए सैंक्शन अब तक हो चुका है और अप्रैल 2016 में आई थी ये। कोई डाउट इसमें?
चलिए आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं प्रधानमंत्री वाया वंदना योजना। ये हमारी आखिरी योजना होगी। देखो प्रधानमंत्री वाया वंदना योजना, वाया मतलब ही होता है जो सीनियर सिटीजन होते हैं, राइट। इसमें आप वाया वर्ड यूज करेंगे, वायोवृद्ध बोलते हैं ना कई बार, वायोवृद्ध हैं। प्रधानमंत्री वाया वंदना योजना जो है ये भारत सरकार ने लॉन्च करी है। जो एल्डरली लोग हैं 60 साल उम्र से ज्यादा, उनको एक फ्यूचर में अच्छा ब्याज मिले, वो इन्वेस्ट करें अपना पैसा और उन्हें अच्छा ब्याज मिले, irrespective of the market condition. ऐसा ना हो कि उन्हें अगर मान लो इकोनॉमी उतनी अच्छी नहीं चल रही तो उन्हें नुकसान हो जाए, तो उन्हें एक अश्योर्ड 10 साल के लिए जो है ब्याज मिलता है अश्योर्ड, ठीक है। अभी वो ब्याज कितना है, 7.4% है पर एनम, और ये काफी अच्छा ब्याज है अगर आप देखें। एफडी वगैरह में तो आजकल 4% भी नहीं मिल रहा एफडी में, राइट। तो 7.4% पर एनम ब्याज जो बूढ़े लोग हैं उन्हें मिलता है इसके अंदर। और ये योजना आप 31 मार्च 2023 तक इसे अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। तो ये योजना जो है इसमें आपको 7.4% मिलेगा और हर फाइनेंशियल ईयर के लिए ये चेंज हो सकता है, लेकिन एक बार जब आपने ले ली तो अगले 10 साल के लिए फिर वही रहेगा। अब जैसे जिन्होंने फाइनेंशियल ईयर 23 में जो ले रहे हैं, ठीक है, तो उसमें 7.4 मिल रहा है, तो अगले 10 साल तक 7.4 ही मिलेगा। तो उस फाइनेंशियल ईयर में जो आपको रिटर्न होगा वो अश्योर्ड हो जाएगा अगले 10 सालों के लिए। Is it clear? तो ये ध्यान रखिए, हर साल सरकार 1 अप्रैल को बता देगी कि उस फाइनेंशियल ईयर के लिए आपको कितना इंटरेस्ट मिलेगा, और वो इंटरेस्ट रेट ऐसा नहीं है कि इस साल 7.4 है तो अगले साल 4.8 रह जाएगा, नहीं, वो इसी के आसपास होगा, कोई ज्यादा परिवर्तन नहीं होगा। लेकिन जब आपने वो पॉलिसी ली है उस वक्त जो इंटरेस्ट रेट था वही फिर 10 साल रहेगा। तो इसमें लेकिन एक लिमिट है, ठीक है, एक लिमिट है इसमें कि आप 15 लाख रुपए से ज्यादा इन्वेस्ट नहीं कर सकते, और ये हर साल नहीं है, लमसम है, वन टाइम। तो इसमें जो मिनिमम अमाउंट जो है, मैक्सिमम अमाउंट, वो सब मैं आपको बताता हूँ। तो इसमें जो आपको पेंशन पेमेंट मिलेगी वो मंथली, क्वार्टरली, हाफ ईयरली या एनुअल, जैसे आप चाहें वैसे ले सकते हैं, ठीक है, जैसे आप चाहें वैसे ले सकते हैं। तो मिनिमम परचेज प्राइस इस स्कीम में जो है वो है एक लाख बासठ हजार एक सौ बासठ। अगर ऐसा है तो फिर आपको एक हजार रुपये पर मंथ पेंशन मिलनी स्टार्ट हो जाएगी। तो मिनिमम पेंशन कितनी मिलेगी इसमें आपको 1000 पर मंथ, और मैक्सिमम, मैक्सिमम आपको मिल सकती है इसमें 9250 पर मंथ। कैसे? क्योंकि देखो इसमें आप मैक्सिमम पैसा कितना लगा सकते हैं, 15 लाख, और इंटरेस्ट कितना मिलेगा आपको, इंटरेस्ट मिलेगा 7.4%। तो आप कितना पैसा कमाएंगे एक साल में, 15 लाख इंटू 7.4%, ये आपका ब्याज मिलेगा। ये जो भी ब्याज आपका बनता है, ठीक है, आप इसे 12 से डिवाइड कर दोगे तो आ जाएगा 9250।
तो मैक्सिमम जो आप अमाउंट लगा रहे हैं 15 लाख, उसके बेस पे जो आपको ब्याज मिल रहा है 7.4, अगर आप वो कैलकुलेशन करेंगे तो मैक्सिमम पेंशन जो इसमें आपको मिल सकती है वो 9250 मिल सकती है। क्लियर? और इस स्कीम में जो मिनिमम इन्वेस्टमेंट आपको करनी है वो है एक लाख बासठ हजार एक सौ बासठ रुपए। अगर आप इतने की करेंगे तो फिर आपको 7.4% मिलेगा। वो जितना भी होगा आप उसे 12 से डिवाइड करेंगे तो 1000 रुपए महीना आ जाएगा। ठीक है, तो मिनिमम पेंशन 1000 रुपए महीना के लिए आपको इन्वेस्टमेंट इतनी करनी होगी और मैक्सिमम जो आपको पेंशन मिल सकती है इसमें 9250 पर मंथ, 15 लाख रुपए की इन्वेस्टमेंट जिसके लिए आपको चाहिएगी। यह स्कीम मई 2017 में लॉन्च हुई थी, प्रधानमंत्री वाया वंदना योजना। और इसमें आप यहाँ पे देख सकते हैं बाकी चीजें। मिनिमम एंट्री एज 60 साल आपकी उम्र होनी चाहिए, 60 या उससे ज्यादा। मैक्सिमम कोई एंट्री एज नहीं है, कितने भी एज हो 60 से ज्यादा होनी चाहिए बस। 10 साल के लिए आप इन्वेस्टमेंट करेंगे। इसमें जो मिनिमम पेंशन अलाउड है वो है 1000 पर मंथ और मैक्सिमम जो पेंशन अलाउड है वो 9250 पर मंथ। ये पर मंथ बता रहा हूँ। क्वार्टर करनी है तो 3 से मल्टीप्लाई कर दो, 6 महीने की करनी है 6 से मल्टीप्लाई कर दो, 1 साल की करनी है तो आप इसे 12 से मल्टीप्लाई कर दो। अगर कोई पूछे कि प्रधानमंत्री वाया वंदना योजना में मिनिमम पेंशन एक साल में कितनी मिल सकती है, तो एक साल का पूछ रहा है तो 12,000 हो गया, क्योंकि मिनिमम पेंशन हर महीने मिल सकती है 1000, 12 से मल्टीप्लाई कर दो 12,000 पर ईयर। अगर कोई पूछे प्रधानमंत्री वाया वंदना योजना में मैक्सिमम पेंशन कितनी मिल सकती है, तो हर महीने मिल सकती है 9250, उसको 12 से मल्टीप्लाई कर दो, ये आ जाएगा 1,11,000। अगर कोई पूछे प्रधानमंत्री वाया वंदना योजना में मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट आप कितनी कर सकते हो, अब इसको निकालने के कई तरीके हैं, लेकिन आपको डायरेक्टली पता है 15 लाख, तो आंसर खत्म 15 लाख। तो 15 लाख पे आपको मिलेगा 7.4% और 12 से डिवाइड कर दो, ये आ जाएगा 9250 per month. Absolutely crystal clear.
तो ये था हमारा वीडियो जिसमें मैंने कुछ इंपॉर्टेंट जो फाइनेंस रिलेटेड government schemes हैं वो आपको पढ़ाई, जिससे आप ये गेज कर सकें कि एग्ज़ाम का लेवल क्या है और किस लेवल की या किस डेप्थ की आपको नॉलेज एक्वायर करनी है। मैं आपको फिर से याद दिला दूं, हमारा जो एग्ज़ाम है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का वो मई या जून के आसपास होगा और आप हमारी जो लाइव क्लासेस हैं उनका फ़ायदा ले सकते हैं। बहुत ही रीजनेबली प्राइस बैच है, इसमें आपको हर लेक्चर के पीडीएफ भी मिलेंगे और कोई लेक्चर आप कितनी भी बार देख सकते हैं। जो लाइव क्लास होगी वो दोपहर में होगी 2 से 4 बजे तक, और अगर आप कोई लाइव क्लास मिस कर देते हैं तो फिर आप उसको प्री रिकॉर्डेड बाद में आराम से अपने लेजर में अपने हिसाब से देख सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपको हमारा कोर्स पसंद आएगा। हम आपसे मिलेंगे 17 तारीख को जो क्लासरूम है उसमें हम फाइनेंशियल मैनेजमेंट से हमारा बैच स्टार्ट करेंगे और government schemes के और दूसरे RBI grade B के वीडियोस देखने के लिए आप देखते रहिए study I Q. Thank you for watching this video.